वंदे मातरम। आज हम लोग देखेंगे कि एनिमल बॉडी पैटर्न है ना। हम लोग देख रहे थे कि जो जंतु जगत है तो उसमें जो जीवों का वर्गीकरण है वो किस आधार पर किया जाता है। तो मैंने बताया था कि जो जंतु होते हैं उनका, उनकी समानताओं के आधार पर उनको अलग-अलग वर्गों में डिवाइड किया गया है, है ना। कि जो जीव समान प्रकार के हैं उनको एक वर्ग में रखा गया है, है ना, इस टाइप से। तो मैंने दस संघ बताए थे, जिसमें क्या था, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematoda, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। तो इतने दस संघ हैं जिसमें जीवों को रखा गया है। तो किस आधार पर रखा गया है? समानता के आधार पर रखा गया है, है ना। तो समानता के आधार पर, तो इसमें मैंने पाँच छः पॉइंट्स बताए थे, है ना, जिसके आधार पर जीवों का वर्गीकरण किया जाता है करके। तो यहाँ पर समानता ही के, के आधार पर ही जीवों को वर्गीकृत किया गया है। तो जिसमें हम पहला देखेंगे कि एनिमल बॉडी पैटर्न, यानी कि जो जीव हैं उनकी शारीरिक रूपरेखा के आधार पर, है ना। तो उनका जो शरीर होता है वो किससे बना होता है? तो उनका जो शरीर है वो कोशिका से मिलकर बना होता है ना। तो इसी कोशिका व्यवस्था को देखेंगे कि जीवों में किस टाइप की कोशिका व्यवस्था पाई जाती है, है ना। तो जैसे कि हम यहाँ पर देख लेते हैं, सबसे पहला कौन सा संघ? पोरीफेरा, है ना। तो यहाँ पर जैसे कि हम जीवों की कोशिका व्यवस्था को देखेंगे तो सबसे पहला संघ है पोरीफेरा। तो पोरीफेरा के अंतर्गत जो जीव होते हैं वो बहुकोशिकी तो होते हैं। किस टाइप के होते हैं वो? बहुकोशिकी होते हैं, लेकिन उनकी जो कोशिकाएं होती हैं वो सभी जो हैं वो अलग-अलग होती हैं, है ना। यानी कि उनमें शारीरिक संगठन उसका किस प्रकार का होता है? कोशिकीय स्तर का होता है, ठीक है। तो, तो ये तो बहुकोशिकी होते हैं, लेकिन इनकी जो कोशिकाएं होती हैं वो ऊतक का निर्माण नहीं करते हैं, है ना, ऊतक नहीं बनाते हैं। अब क्यों ऊतक नहीं बनाते हैं? तो ऊतक की परिभाषा आप लोग को पता होगा कि समान कोशिका और जो समान कार्य करते हैं वो आपस में मिलकर ऊतक का निर्माण करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पोरीफेरा के जितने भी सदस्य होते हैं उनकी कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? छिद्र। यानी कि जो पोरीफेरा के अंतर्गत जैसे जीव आते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के लिए हम ले लेंगे स्पंज। क्या ले लेंगे? स्पंज, है ना। स्पंज जो है ये समुद्री जीव है जिसको पोरीफेरा के अंतर्गत रखा गया है, क्योंकि स्पंज का जो शरीर होता है, उनमें जो कोशिकाएँ होती हैं, उनमें छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं, है ना? तो इनकी जो कोशिकाएँ होती हैं, वो क्या होते हैं, एक साथ मिलकर एक समान कार्य नहीं करते हैं, इसलिए इनमें ऊतक का निर्माण नहीं होता है। इनमें सिर्फ क्या पाया जाता है, इनमें सिर्फ कोशिका पाया जाता है। तो पोरीफेरा के अंतर्गत जितने भी जीव आते हैं, ठीक है, तो उनका जो शारीरिक संगठन होता है, इनका शारीरिक संगठन कोशिकीय स्तर का होता है, यानी कि इनमें सिर्फ कोशिका ही पाई जाती है, कोशिकीय स्तर, ऊतक का निर्माण नहीं होता है, है ना। उसी प्रकार से दूसरा हम देख लेते हैं, पोरीफेरा के बाद क्या आता है, तो पोरीफेरा के बाद आते हैं सिलेंट्रेटा। तो सिलेंट्रेटा के अंतर्गत जो जीव आते हैं उनमें शारीरिक संगठन यानी कि जो उनका शरीर होता है वो कोशिका के अलावा, है ना, कोशिका आपस में मिलकर ऊतक बनाती हैं। तो सबसे पहले पोरीफेरा में सिर्फ कोशिका ही पाई जाती है, ऊतक नहीं पाया जाता। लेकिन सिलेंट्रेटा इसके बाद जो संघ आती है उसमें थोड़े जीव जो है वो डेवलपमेंट हो जाते हैं, है ना, विकसित हो जाते हैं। तो इनमें जो शारीरिक संगठन पाया जाता है वो ऊतक स्तर का होता है, है ना, यानी कि कोशिकाएं इनमें क्या हो जाती हैं, आपस में मिलकर एक समान कार्य करने के लिए संगठित हो जाती हैं और ऊतक का निर्माण करती हैं। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे कि जो सिलेंट्रेटा के अंतर्गत जितने भी जीवों को रखा गया है वो जीव कैसे होते हैं कि इनमें जो बहुत सारी सेल होती है या कोशिका होती है वो संगठित होकर, क्या करके, संगठित होकर एक समान, एक समान कार्य करती हैं। तो बहुत सारे कोशिका संगठित होकर एक समान कार्य करती हैं। तो यही जो कोशिकाएँ हैं जो आपस में क्या हो गई हैं, संगठित होकर समान कार्य कर रही हैं, है ना। तो इसी से ही किसका निर्माण होता है, तो इसी से ही होता है ऊतक का निर्माण। पोरीफेरा के अंतर्गत जो कोशिकाएं आती हैं वो सभी एक समान कार्य नहीं करते थे, है ना, वो एकजुट नहीं थे, इसलिए वो सिर्फ कोशिका ही थे। लेकिन सिलेंट्रेटा में क्या होता है कि वो कोशिकाएं आपस में मिलकर एक समान कार्य करने लगती हैं, इसलिए यहाँ पर ऊतक का निर्माण हो जाता है। तो सिलेंट्रेटा के अंतर्गत जितने भी जीव आ रहे हैं उनका जो शरीर होता है वो ऊतकों से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो सिलेंट्रेटा के अंतर्गत इसमें एग्जाम्पल आता है जैसे कि हाइड्रा हो गया, है ना, ये भी एक समुद्री जीव है, तो हाइड्रा वगैरह जो है वो सिलेंट्रेटा के अंतर्गत रखे गए हैं। फिर सिलेंट्रेटा के बाद कौन सा फाइलम आता है, तो सिलेंट्रेटा के बाद आते हैं प्लेटीहेलमिन्थेस, है ना, प्लेटी हेलमिन्थस। प्लेटीहेलमिन्थस व जो नीमेटोडा है, निमेटोडा। तो प्लेटीहेलमिन्थीस और निमेटोडा संघ के अंतर्गत जो जीव होते हैं उनमें क्या होता है कि देखिए धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है कोशिका, कोशिका से फिर क्या क्या निर्माण हुआ, ऊतकों का निर्माण हुआ। तो यहाँ पर जो ऊतक है, है ना, ऊतक से क्या बनता है, ऊतक से अंगों का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जो प्लेटीहेलमिन्थीस और निमेटोड के अंतर्गत जो जीव आते हैं उनमें अंग का निर्माण होने लगता है। क्या होने लगता है, अंग का निर्माण होने लगते हैं। यानी कि ऐसे जीव जिनमें ऊतक के आगे उनमें कुछ अंग भी बनने लगते हैं, उन सभी जीवों को किसमें रखा गया है, प्लेटीहेलमिन्थीस निमेटोड्स में रखा गया है, है ना। तो इनमें सिर्फ अंग ही बनते हैं, अंग तंत्र नहीं बनता है, ठीक है। जैसे कि अगर माउथ हो गया है, है ना, तो माउथ में हमारे में जैसे कि एक पूरा पाचन तंत्र पाया जाता है जिसके अंतर्गत माउथ को रखा गया है, ग्रसनी को रखा गया है, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, ये सब आते हैं, वो सब मिलकर अंग तंत्र बनाते हैं। लेकिन इनमें सिर्फ अंग का ही निर्माण होता है, है ना। यहाँ पर सिर्फ किसका निर्माण होगा, ओनली आर्गन, अंग बनेंगे, जिसकी वजह से जैसे कि अगर सिर्फ माउथ है तो वो सिर्फ माउथ ही रहेंगे, है ना, इस टाइप से। तो प्लेटीहेलमिन्थीस और निमेटोड के अंतर्गत जीवों में किसका निर्माण होने लगा, अंग बनने लगे। फिर इसके आगे कौन सा संघ आता है, एनिलिडा। तो एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, कॉर्डेटा तक लास्ट जो संघ होता है, है ना, एनिलिडा से लेकर कि कहाँ तक, कॉर्डेटा तक जितने भी जीव आते हैं उनमें शारीरिक संगठन, शारीरिक संगठन क्या होता है, अंग तंत्र होता है। तो इनमें ऐसे जीवों को रखा गया है एनिलिडा से कॉर्डेटा संघ में, जहाँ पर जीवों में पूरा पूरी तरीका से अंग तंत्र बन जाते हैं। जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल के लिए हम बात करेंगे तो पाचन तंत्र, है ना। पाचन तंत्र में क्या होता है, पाचन तंत्र का मतलब यहाँ पर सिर्फ माउथ से रिलेटेड नहीं होगा, वो वहाँ पर बहुत सारे अंग आपस में मिल जाते हैं। तो पाचन तंत्र किन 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 अंगों से मिलकर बना है, जैसे कि माउथ हो गया, ग्रसनी हो गया, अमाशय हो गया, अमाशय है ना, और आंत, आंत के बाद मलाशय, गुदाद्वार। तो ये सभी अंग आपस में मिलकर अंग तंत्र बनाते हैं। यदि हम सिर्फ ग्रसनी बस बोल देंगे तो वो सिर्फ अंग कहलाता है। तो ऐसे एक अंग केवल प्लेटीहेलमिन्थीस और निमेटोड जीवों में पाए जाते हैं। लेकिन जब अंगों के बाद बहुत सारे अंग आपस में मिलकर एक तंत्र बना लेते हैं तो उसको क्या बोला जाता है? अंग तंत्र। तो एनिलिडा से लेकर जो कॉर्डेटा तक के जितने भी जीव हैं उनमें विकसित क्या पाया जाता है? अंग तंत्र पाई जाती है। जैसे पाचन तंत्र हो गया, उसी प्रकार उनमें श्वसन तंत्र भी होगा। तो श्वसन तंत्र के लिए उनमें बहुत सारे आर्गन पाए जाएँगे, जैसे कि फेफड़ा है, है ना, ग्रास नली है। तो ये सब अंग आपस में मिलकर एक तंत्र का निर्माण करते हैं। तो जीवों का उनकी शारीरिक रूपरेखा के आधार पर, है ना, इस तरीके से उनको क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है। अब एनिमल बॉडी पैटर्न के बाद दूसरा पॉइंट मैंने क्या बताया था, दूसरा पॉइंट बताया था बॉडी सिमेट्री, कि जीवों को उनके जो शारीरिक सममिति होते हैं, है ना, उसके आधार पर किस तरीके से जीवों को बांटा गया है करके। तो ये सिमेट्री का मतलब क्या होता है, तो जो अंगों की व्यवस्था होती है, किसकी व्यवस्था, अंगों की व्यवस्था। जैसे कि हमारा एक बॉडी है तो वो किस तरीके से अरेंजमेंट है, है ना, यानी कि वहाँ पर के जो अंग है वो किस तरीके से क्या है, व्यवस्थित है। तो अंगों की व्यवस्था के स्वरूप, स्वरूप को ही क्या कहा जाता है, सिमेट्री कहा जाता है। कहते हैं कि किसी भी जीव के जो अंग हैं वो किस तरीके से डिवाइड हैं, मतलब वो जीव जो है उनके सभी अंग यदि उनको बीच से दो भागों में बांट रहे हैं तो सभी अंग बराबर बांट रहे हैं या नहीं, है ना, किस तरीके से बांट रहे हैं, तो इन सभी को क्या कहा जाता है, उनका सममिति कहा जाता है। तो जीवों को सिमेट्री के आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कितने भागों में डिवाइड किया गया है, तीन भागों में डिवाइड किया गया है इस तरीके से। तो यहाँ पर पहला भाग है असममित जीव, असमिति, असममित जीव, है ना। दूसरा है अरीय सममित जीव। अरीय का मतलब होता है एक्सिल, है ना, यानी कि बीच से, इसको क्या बोलते हैं, एक्सिल, एक्सियल। उसके बाद तीसरा है द्विपार्श्व सममित। तो इस तरीके से सममिति के आधार पर जीवों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ऐसे जीव जो असममित होते हैं, ऐसे जीव जिनको अरिसममित जीव यानी कि वो दो बराबर भागों में डिवाइड हो जाते हैं, है ना। उसके बाद दूसरा है द्विपार्श्व सममित। तो हम यहाँ पर सबसे पहले इनका मतलब देख लेते हैं कि असममित जीव किसको बोलते हैं। तो असममित का मतलब होता है कि शरीर को दो बराबर भागों में नहीं बांट सकते, है ना। असममित यानी कि वो सममित नहीं हो पाते हैं। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कि शरीर को दो बराबर भागों में नहीं बांट सकते। ऐसे जीव जिनके शरीर को हम यदि काटेंगे तो वो दो बराबर भागों में नहीं बट पाते हैं तो उस टाइप के जीव को कहा जाता है असममित जीव। एग्जाम्पल आप बताइए, एग्जाम्पल कौन सा आ सकता है? तो एग्जाम्पल में आ सकता है जैसे कि स्पंज। पोरीफेरा के जो जीव हैं स्पंज, उनका अगर हम डायग्राम देखेंगे तो वो इस तरीके से होता है। ये, और उनमें छोटे छोटे क्या पाए जाते हैं? छिद्र पाए जाते हैं। तो आप इनका स्ट्रक्चर देखिए और बताइए कि यदि हम इनको दो भागों में बांट, दो भागों में यदि कहीं से भी इसको काट रहे हैं तो क्या ये बराबर दो भागों में बट रहे हैं क्या? नहीं बटते। तो पोरीफेरा के अंतर्गत जो जीव आते हैं, जैसे कि यहाँ पर स्पंज है ना, तो स्पंज जो है वो किस टाइप के जीव हैं? असममित जीव हैं। ऐसे जीव जो जिसका शरीर बराबर भागों में नहीं बट पाता है उनको असममित जीव कहा जाता है। फिर अब हम अरिसममित जीव को देखते हैं, है ना। अरी को क्या बोलते हैं? एक्सिल कहा जाता है। तो शरीर केंद्रीय अक्ष के चारों ओर इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि उन्हें केंद्र से होते हुए यदि हम किसी भी तल पर काटते हैं तो वो दो बराबर भागों में बट जाते हैं, उसको कहा जाता है अरिसममित जीव। तो यहाँ पर देखिए कि जो कोई भी यदि जीव है तो यदि हम उसका एक कोई सेंटर पार्ट ले लेते हैं और यदि उसको क्या करते हैं, काटते हैं, तो काटने पर यदि वो दो बराबर भागों में बढ़ जाते हैं तो इस प्रकार के जीव को कहा जाता है अरिसममित जीव, यानी कि उसको एक्सियल से काटने पर वो दो बराबर भागों में बट जाते हैं। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल में यदि देखेंगे जैसे कि स्टार फिश है ना, स्टार फिश हो गया, और क्या हो सकता है, जेली फिश हो गया, जेली फिश, ठीक है। ये सब क्या है, अरिसममित जीव हैं। जैसे कि अगर हम स्ट्रक्चर देखते हैं ये, तो ये क्या है, स्टार फिश है। इसका यदि हम कोई एक तल ले लेते हैं, है ना, जैसे कि अगर हम इसको यदि एक्सियल मान लेते हैं तो एक्सियल मान के यदि हम इसको दो बराबर भागों में अगर कहीं से भी काटते हैं तो ये दो बराबर भागों में क्या हो रहा है, बट रहा है। यदि यहाँ से हम काट रहे हैं इस तरीके से तो ये इसका जो बनावट होता है शरीर का, है ना, वो इस तरीके से होता है कि कहीं को भी हाँ यदि हम सेंटर मान के काटेंगे तो वो दो बराबर भागों में बट ही जाएगा। तो ऐसे जीवों को कहा जाता है अरिसममित जीव, जिसके अंतर्गत स्टारफिश, जेलीफिश ये सभी आते हैं।
फिर अगला है द्विपार्श्व सममित। यहाँ पर द्विपार्श्व सममित यानी कि द्वि का मतलब होता है कि दो। तो जीव को जब एक या दो तल में, है ना, सिर्फ कितने तल मानेंगे, एक या दो बार यदि अगर हम उसको कहीं से भी या एक बार जैसे कि सीधा काट रहे हैं और एक बार क्या कर रहे हैं, आड़ा काट रहे हैं, तो इस टाइप से काटने पर वो जब दो बराबर भागों में बढ़ जाते हैं तो ऐसे जीवों को कहा जाता है द्विपार्श्व सममित। तो इसका एग्जाम्पल बहुत ही सिंपल है, है ना। इसका एग्जाम्पल हो जाता है जैसे कि हम हैं, ह्यूमन, है ना, फिश भी है, फिश, ठीक है, और मकड़ी वगैरह हैं, स्पाइडर, ये सभी क्या हैं, द्विपार्श्व होते हैं। जैसे कि अगर हम अपने ही बात करेंगे तो यदि हमको पूरे बीच से यदि इस तरीके से काटा जाता है तो हमारे एक हाथ इधर, एक हाथ इधर, एक पैर इधर, एक पैर इधर, हमारा हृदय का जो बनावट है, अमाशय है, वो इस तरीके से बने होते हैं कि यदि उनको बीच से काटा जाता है तो वो बराबर दो भागों में बट जाते हैं, है ना। दो आँख है इसीलिए, हाँ, मुंह को यदि काटते हैं तो दो बराबर भागों में लिप्स भी कट जाते हैं, नाक, नाक भी दो बराबर भागों में बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से ऐसे जीवों को द्विपार्श्व सममित कहा जाता है कि दो तल से काटने पर वो दो बराबर भागों में बढ़ जाते हैं। जैसे कि अगर हम एक फिश को ही देखते हैं जी, है ना, तो ये क्या है, फिश है। फिश को यदि हम एक लंबवत काटते हैं तो देखिए बराबर दो भागों में बढ़ रहे हैं। यदि उसको हम कैसे काट रहे हैं, इस, इस तरीके से काट रहे हैं, अनुप्रस्थ काट में काट रहे हैं, तो भी वो क्या है, दो बराबर भागों में बढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार के जीव जो दो बराबर भागों में दो तल से काटने पर बढ़ जाते हैं तो उसको कहा जाता है द्विपार्श्व सममित। तो उनको उनकी सममिति के आधार पर भी जीवों को वर्गीकृत किया गया है। अब तीसरा पॉइंट हम देखेंगे प्राइमरी जर्म लेयर, है ना, यानी कि जो जीव बनते हैं तो उसका जो प्राथमिक जनन स्तर होता है उसके भी आधार पर जीव जो है वो उनका वर्गीकृत किया जाता है। जैसे कि जो जीव होते हैं वो दो प्रकार से होते हैं। किसके आधार पर? प्राइमरी जर्म लेयर के आधार पर जीव जो है वो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है डिप्लोब्लास्टिक और एक प्रकार और होता है ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो प्राइमरी जर्म लेयर के आधार पर जीवों को दो भागों में डिवाइड किया जाता है, डिप्लोब्लास्टिक जीव और ट्रिप्लोब्लास्टिक जीव। तो ये होता क्या है? तो डिप्लोब्लास्टिक जो जीव होते हैं उसमें क्या होता है कि जब गैस्ट्रुलेशन की प्रक्रिया होती है, है ना, किसकी प्रक्रिया होती है? गैस्ट्रुलेशन, जो ब्लास्टुला अवस्था के बाद बनता है, जिसमें लेयर का निर्माण होता है, है ना। गैस्ट्रुलेशन अवस्था में क्या होता है, जीवों में लेयर का निर्माण होता है। तो गैस्ट्रुलेशन प्रक्रिया के बाद के बाद जब जीवों में कितने लेयर बनते हैं? डिप्लो, यानी कि दो लेयर का निर्माण होता है, है ना। तो प्रक्रिया के बाद कितने लेयर बनते हैं? दो जर्म लेयर। और वो दो जर्म लेयर कौन कौन से होंगे? इसमें एक होता है एक्टोडर्म और दूसरा होता है एंडोडर्म। तो जब जीवों में एक्टोडर्म और एंडोडर्म दो लेयर का निर्माण होता है तो उस टाइप के जीव को कहा जाता है डिप्लोब्लास्टिक जीव। तो इसके अंतर्गत ऐसे जीव जिनमें केवल दो ही लेयर होते हैं, एक एक्टोडर्म होता है, एक एंडोडर्म होता है। इन्हीं लेयरों से फिर जीवों का, है ना, अंगों का निर्माण होता है। तो दो लेयर जो पाए जाते हैं वो एक तो पाया जाता है पोरीफेरा के जीवों में, जैसे कि स्पंज में, है ना, और एक होता है सिलेंट्रेटा में, ठीक है। तो सिलेंट्रेटा और पोरीफेरा इन दोनों वर्ग के जो जीव हैं उस वर्ग के जीव कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, उनमें केवल दो लेयर ही पाया जाता है। अब हम देखेंगे कि ट्रिप्लोब्लास्टिक जीव किस टाइप के होते हैं। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी कि यहाँ पर ट्री यानी कि तीन, है ना। तो यहाँ पर गैस्ट्रुलेशन प्रक्रिया के बाद जीवों का जब गैस्ट्रुलेशन प्रक्रिया या गैस्ट्रुलेशन अवस्था आती है तो प्रक्रिया के बाद उनमें कितने लेयर का निर्माण हो जाता है? तो तीन जर्म लेयर बनते हैं, है ना। कितने लेयर बन जाते हैं? तीन जर्म लेयर। और वो कौन-कौन से हैं? तो एक तो एक्टोडर्म बनेगा ही, दूसरा लेयर बनता है इसमें मीजोडर्म, और एक तीसरा लेयर बनता है एंडोडर्म। तो पहले में क्या था कि यहाँ पर सिर्फ एक्टोडर्म और एंडोडर्म था, लेकिन यहाँ पर एक एक्स्ट्रा लेयर आ जाता है मीजोडर्म, जो कि एक्टोडर्म का ही भाग होता है, है ना, जो अलग हो जाता है और दो के बजाय तीन लेयर का निर्माण हो जाता है। तो ऐसे जीवों को कहा जाता है ट्रिप्लोब्लास्टिक, जिसमें तीन लेयर पाए जाते हैं। तो इस टाइप के जो जीव होते हैं उसका एग्जाम्पल है प्लेटीहेलमिन्थीस। जो प्लेटीहेलमिन्थीस के जीव होते हैं उनमें तीन लेयर पाया जाता है, है ना। तो प्लेटीहेलमिन्थीस से लेकर पूरे मैमल्स तक, स्तनधारी तक या कॉर्डेटा तक, है ना, जितने भी जीव आते हैं वो सब क्या होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो इस तरीक़ा से जीवों को उनके प्राइमरी जर्म लेयर के आधार पर दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक के अंतर्गत पोरीफेरा और सिलेंट्रेटा वर्ग के जितने भी जीव हैं वो सभी आते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक में क्या होता है कि इसमें प्लेटीहेलमिन्थीस से लेकर पूरे कॉर्डेटा तक, है ना, वो सभी क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो इस तरीके से था यह प्राइमरी जर्म लेयर। अब हम अगले वीडियो में देखेंगे कि उसका अगला पॉइंट है ना, तीन पॉइंट तो यहाँ तक हो चुका है। अब चौथा पॉइंट है बॉडी कैविटी, कि जीवों में उनकी जो देह गुहा के आधार पर उनको किस तरीके से डिवाइड किया गया है। तो जो बॉडी कैविटी है वो अधिकतर परीक्षाओं में पूछे ही जाते हैं, इम्पॉर्टेंट है, तो उसको हम अलग से, है ना, अगले वीडियो में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही था, धन्यवाद।